जी इस जमाना लग हो गया है कि भगवान ते भी लिन दिन का मामला चल रहा है कि आप मेंना ये काम कर दो तो ये हो जाएगा और काम एक भी नहीं हुआ तो भगवान बदल ले कि वही कहीं और माथा टेकते हैं यहां तो काम हो नहीं रहा तो ये भक्ती नहीं होती तो एक तो जो perception भक्ती का बन गया है कि भजनकीरतन पुजा पाठ कर लिया और भक्ती हो गई भक्ती का असल मीनिंग है surrender समर्पन और समर्पन व्यक्ती कब करता है जब पहला चीज विश्वास होता है कि वो जो भी करता है वो सही करता है मुझसे कई बार लोग पूछते हैं कि आप बहुत ज़ादा depression में नहीं जाते हैं आपने सब कुछ देखा है चाए struggle है, insult है, rejection है हर फील में हर चीज होती है अगर आप आगे भढ़ रहे हैं कोई position पर जाने की बुरा नहीं चाती तो कई बार बुरी चीजे भी मेरी जिंदगी में हो रही है मुझे पता है वो मेरे अच्छे के लिए है क्योंकि वो कर रहा है तो यह समर्पन, यह भगती है तो यह आपको हारने नहीं देती क्यों हारेंगे आप क्योंकि आपको पता है ना कि वो हारने देगा नहीं तो आप अपने आप आप गिरे आप फिर उठेंगे कि नहीं भई अभी गिरना शायद जरूरी होगा उसका इशारा है इसलिए चलो फिर उठते हैं फिर आगे बढ़ते हैं तो अर्जुन ने भी जब समर्पन की बात गीता जी में आती है तो कई लोग कहते हैं कि धरम का मतलब होता है अंध विश्वास नहीं क्योंकि अगर अंध विश्वास होता अंध विश्वास में question करना लाउड नहीं होता आपको गीता अगर सिर्फ भगवान की बात होती तो दो पन्ने में खतम हो गई होती ये दोनों के बीच की बात है जिसमें अर्जुन ये जानते हुए के सामने कौन खड़ा है question करने के तो कोई सवाल ही नहीं था वहाँ पर कि भगवान लड़ने बोल रहा है क्या question करना पर उसने continuously questions किये है पर उसका भी नाम आया था समर्पन कि वो समर्पित होकर question कर रहा था कि ये जो खड़ा है ये मेरे हर सवाल का जवाब जानता है ये मुझसे कभी कुछ गलत काम नहीं कराएगा लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपनी जिग्यासा बाहर नहीं निकालूँगा मैं अपने questions पूछूँगा तो भक्तिकार्थ ये होता है कि पहला निश्काम होता है क्या फाइदा मत धूनिए कि मेरा काम नहीं हुआ तो भगवान ही नहीं भई भगवान कहा है भगवान होते तो ऐसा होता क्या वो तो इंसान है इसलिए ऐसे हो रहे है काम भगवान ने तो सब को देखे बच्चा तो मासूम ही होता है बड़े होकी खराब हो जाता है कोई बच्चा गलत आपने देखा है क्या छोटा सा बच्चाई डॉन बनने के बारे में सोच रहा है वो तो बच्चाई होता है मासूम होता है सच्चा होता है तो भगवान इसलिए कहते हैं बच्चे भगवान का रूप है तो वो एकदम प्यॉर होते हैं बड़े होने के बाद हम काम खराब करते हैं और नाम फिर हम भगवान का देते हैं क्योंकि हमको इल्जाम लगाने के लोग चाहिए ये फेलियस के लिए भी आप फेलियस के लिए भी हम कहते हैं मेरा काम अच्छा नहीं था, मेरा समय अच्छा नहीं था मुझे parents ने support नहीं गया मेरे पास यह नहीं था वरना कर देखा जाए इनी situation में कई लोग है जो काम करके आगे बढ़ जाते तो करने वाला तो कर लेगा नहीं करने वाला इल्जाम लगाएगा तो वो इल्जाम अभी हमें ऐसे दिखता है एक ऐसा कोई है जो सामने तो खड़ा नहीं है भगवान लगाओ इल्जाम एक फोटो है ना इंटरनेट पे कि भगवान खड़े छोटी बच्ची खड़ी है छोटी बच्ची के हाथ में टेडी बेर है तो भगवान उन मांग रहे है और वो अच्ची बड़ी मुझे बहुत अच्छा लगता है मुझे नहीं देना उसको नहीं पता कि भगवान के पास पीछे एक बड़ाओ से टेडी बेर रखा है और भगवान उसको कह रहे है कि बस दे दो और मुझे पे विश्वास रखो कि वो दे दो छोटी चीज जो तुमसे आपको वो बुरी लग रही है उस वक्त कि मिरे साथ गलत हो गया या मेरा छोटा काम नहीं हुआ मैंने तो इतनी पूजा की थी इतना काम किया था शायद तुम उस काम के लिए नहीं बने हो तुम और बड़े चीज के लिए बने हो तो निशकाम क्या है कि आपकी भक्ती निशकाम है स्वार्थ से नहीं बनी है तो भक्ती आगे बड़ेगी दूसरा सरेंडर कि मेरे हर सवाल का उत्तर सिब उसके पास है तो ये दो चीज़ चीजे जो भक्ति में तीसरा हम जब करते है सत्संग जो उन्होंने कहा सत्संग का एक सत्य के संग तो सत्य कौन है जब हम शास्त्रों में देखते हैं सबसे पहला श्लोग्रु श्रीमत भगवत में आता है वो भगवान का स्वरूप बता रहा है उसमें सच्चिदानंद सच्चिदानंद का मतलब होता है तीन चीजे मिलकर बनती है वो है सत्चित और आनंद जो ये तीन चीजों को जीवन में समझ लेगा साई से उसने भगवान को समझ लिया ये भगवान का रूप ही सच्चिदानंद है तो सबसे पहला है सच जो कहा गया सच की रहा पर चलो ज अरे signal पर खड़ा हूँ, अरे बस पहुंट गया, अरे क्या हो गया, वो दो बाते तो सुनाएगा ना सिर्फ, कि तुम समय लेकर नहीं आए, पर हम इतनी इतनी सी बातों में जूट बोल रहे हैं, यह हमें लगता है कि कोई बड़ी बात नहीं, पर यह बहुत बड़ी बात है, कि आप इतना भी सच का सामना नहीं कर सकते, और फिर हमें लगता है कि हम लाइफ के जो प्रॉब्लम से उसका सामना कर लेंगे, खुद के सच का तो सामना कर नहीं पा रहे हैं, जिंदगी का सत सामने आएगा तब तो बैंड ही बढ़ जाएगी पूरी, क्योंकि वो कठिन है जिंदगी आसान नहीं है, किसी के लिए नहीं, भगवान के लिए भी नहीं हुई, आप राम जी को उठाइए, क्रिश्न जी को उठाइए, जब तक यहां रहें कोई सुखी नहीं रहा, तो सुखी तो कोई नहीं रहा यहां पर, आपको सुख खुद ढूणना पड़ता है, आपको अपना जीवन खुद निकालना पड़ता है अपने choices को लेकर, तो इसलिए पहला सत है, दूसरा चित है, awareness, हम aware नहीं हैं चीज़ों को लेकर, हम ignore करते हैं, awareness और ignorance, यह opposites हो गए, कि कोई भी चीज़ आपको समझ नहीं आ रही है, नहीं है, मैं अधिकतर नास्तिक आपको धूनना पड़ेगा, भगान, मेरी पापा ने मुझे एक बात कही था, भगवान मानने की चीज़ है, जानने की नहीं, जानना क्या होता है, पहले इस्तमाल करें, फिर विश्वास करें, घंखेंगे, है की नहीं है, फिर बताएंगे, तो भगवान है, वो गएंगे, देख, मैं अभी घुमाता वो भगवान है भई उनको अगर आप बोलोगे कि मेरे सामने या मुझे दिखा तु है कि नहीं तो भगवान मानने की चीज है मानो वो अपने आप जना देंगे वो कहा है तो भगवान के लिए वानागे कि पहले आपको मानना पड़ता है दाटे सरेंडर कि मैं मानता हूँ मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ अधिकतर लोग अभी पढ़ क्यों रहे हैं जान क्यों ने गलत साबित करने के लिए और दुनिया के लिए आप किसी भी चीज को जानने की कोशिश करो तो सिर्फ एक खाली दिमाग से जानने की कोशिश करो अपने दिमाग से नहीं कि मुझे गलत साबित करना इसलिए पढ़ता हूँ चलो तो फिर आपका दिमाग सीधा उस गलत बात पर ही जाएगा कि देखो मैंने तो बुला ही था गलत है और उसके आसपस कितनी अच्छी बाते लिखियोगे आप देखेंगे नहीं पर आपको जो साबित करना थे आप लोग सुनते भी आजकल इसलिए है कि घघा बात पकेहती कि आजकल कफ cœur बची यह सुनने वाली चीज और आप कहीं कि वो एक दुख सुनाओ वो चार सुनाता है क्या ही मदद मांगे कि तो मेरे से दुखे तो मेरे से और भाद सुरूपे रख भाई तो लोग हर वक कोई सुनना नहीं चाहरा और सुन भी रहे हैं तो इसलिए कि ताकि बस मैं बोल सकूँ कि ये खतम करे बस जल्दी से चुप हो ताकि मैं बोलू तो ये बंद करिये भगवान ने अरजुन की पहले पूरी बात सुनी थी एक बार भी बीच में इंटरप्ट नहीं किया उसकी पूरी बात सुनी क्यों तब ही वो आंसर ठीक से कर पाएंगे अगर आप बीच में हर चीज में इंटरप्ट करेंगे लोगों के ओपिनियन्स में इंटरप्ट करेंगे तो आप उनकी बात को नहीं समझ पाएंगे जितना सुनेंगे उतना सीखेंगे क्योंकि बोलोगे तो वो ही जो आता है पर सुनोगे तो कई बार ऐसी चीज़े पता चलेगी जो नहीं पता, जो नहीं आता है आते हैं देखे और आनंद का मतलब आक्चली पॉमनेंट हापिनेस होता है जो आपको भगवान के साथ ही मिलता है कि आपको किसी की जरूरत नहीं है बाकी सब कुछ टेंपररी है और टेंपररी खुशियों के लिए भगवान ने अरजुन को लड़ने के लिए इसलिए नहीं बोला था कि दिको राज्यू मिल जाएगा खुशी मिलेगी, पैसा मिल जाएगा, नहीं एक permanent happiness थी कि मैंने अपना काम अच्छे से किया उसके लिए लड़ो तो जो भी काम कर रहे हो permanent क्या है उसमें वो देखो और यह आपकी success पे भी काम आता है भगवान जिसे अब हम कहते ना कि दुनिया में कुछ सच नहीं है संसार सच नहीं, इसका मतलब क्या छोड़ने के लिए नहीं कि आप पहली चीज जब दुख आ रहा है तो depression में मट जाओ क्योंकि आप जानते हो ये भी permanent नहीं है temporary है, कल फिर ठीक हो जाएगा खुशी आ रहे है, तो घमन मत करो ये भी निकल जाएगा ये position भी जादा समय तक रहीगी नहीं तो उसको रखने के लिए काम करते रहो तो भगवान हर चीज में कहते balanced रहो और permanent वो है उसके पीछे भागो तो आप अपने आप ये जो दिखावे की दुनिया है, करते हम सब है और सब कुछ करना चाहिए लाइफ में सब enjoy करिए पर अगर उसको जानते हुए करोगे कि ये permanent नहीं है तो जैसा मैंने का वो यहां जाएगा नहीं जिसे एक पक्षी है आप पेड़ पे उसको बिठा दो और जिस ब्रांच में वो बैठी उसको काटने लगो और जब तो ब्रांच नहीं गिरेगा वो नहीं हटेगी लिएकि उसको ब्रांच में भरोसा है ही नहीं उसको पता यह रहेगा ना उसको अपने पंकों पे है कि वो जैसे ही गिरेगा मैं उड़ जाओंगी